केजरी वाल के विधायकों की हरकत से पुलिस महकमा भी परेशान है और परेशान हो भी क्यों ना भाई कोई एक आद एमेले की हरकते गिरफतारी के लाइक होती तो भी चल जाता पर यहां तो 25 विधायकों पर केस चल रहा है और 5 गिरफतार भी हो चुके हैं गिरफतार होने वाले विदायकों के लिस्ट में महेंद्र यादब भी जुड़ गए हैं दिल्ली पुलिस ने आप विदायक महेंद्र यादब को गिरफतार किया है यादब पर आरोप है कि शुकरवार को एक प्रोटेस्ट के दोरान उनोंने लोगों को भड़काया था साथ ही उन पर एक सरकारी करमचारी के साथ बचसालूकी का भी आरोप है महेंद्र यादब विकास पुरी से विदायक है पुलिस के मुताबिक निहालपुर इलाके में एक बच्ची के रेप के बाद हुए प्रोटेस्ट में यादब और उनके सपोर्टरों ने हंगामा खड़ा कर दिया पुलिस का आरोप है कि यादब ने भीड को भड़काया जिससे पहले सही मौजूद नाराज भीड और गुस्सा हो गई रोहालात दंगे जैसे हो गए आपके पांच MLA गिरफतार हो चुके हैं फर्जी डिगरी के मामले में जीतेन सिंग तोमर अरेस्ट हुए हैं इस विवात के चलते तोमर ने केजरीवाज सरकार में कानून मंत्री के पत्स से इस्दीफा भी दिया सोमनाद भारती भी पत्ती से मारपीट के मामले में अरेस्ट हो चुके हैं दिल्ली की कॉंडली सीट से आम आदमी पार्टी के MLA मनोज कुमार धोखा दड़ी के आरोप में अरेस्ट हो चुके हैं आपके MLA सुरेंज सिंग पर N-DMC के करमचारी से मारपीट करने और बुरा बरताओ करने के आरोप में अरेस्ट हो चुके हैं नवंबर 2015 में अखिलेश तेरपाथी को 2013 में दंगा भढ़काने के मामले में अरेस्ट किया गया ये पांच तो केजरीवाल के विधायक हैं जिनकी गिरफतारी हो चुकी है वहीं आपको ये भी बता दें कि आपके 23 विधायकों पर है क्रिमिनल केस चल रहा दिल्ली में आपके एक तिहाई से ज्यादा विधायक दागी हैं आपके सरसट विधायकों में 23 करीब 34 परसेंट ने चुनावी एफिडेविट में अपने खिलाफ क्रिमिनल मामले खोशित किये हैं ऐसे में केजरी वाल के क्रिमिनल विधायकों की किरफतारी आने वाले दिनों में भी हो तो चौकिएगा नहीं क्योंकि जब अपरादियों के साथ सरकार बनाई है तो सलाखों के पीछे तो जाना ही पड़ेगा